हलो फ्रेंट कैसे हैं आप आई होप अच्छे ही होंगे स्टड़ी अड़्डा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज जो है हम इंगलिस का वन वर्ड सब्ट्रिशुशन देखेंगे ठीक है पहले तो मैंने सोचा कि 2013 में जितने क्वेश्चन आया थे पूरा ले लू लेकिन मैंने इसे नहीं किया है मैंने पॉर्ट वाज लिया है 2013 का 2 shift का पेपर हुआ था तो जो shift 1 में 5 question थे and shift 2 में 5 5 5 question इसले लिया है क्योंकि देखें actually में ये 5 question आपको नहीं मिलेंगे ठीक है 5 question के साथ जो 4 option उनको भी मैंने clear किया है कि किसके लिए one word होंगे या नहीं होंगे तो total इसमें 21 word आपको मिल जाएंगे अगर आप grab करना चाहेंगे तो ठीक है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो हमारे चैनल को subscribe कर ले subscribe button के just bugle में आपको एक bell मिलेगी उस bell पर click कर दे जिससे in future जो भी वीडियो अपलोड करें उसका notification आपको मिल जाए ठीक है ये 2013 का part 1 है ठीक है जब part 2 अपलोड करेंगे तो यहां पर 2 हो जाएगा ठीक है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो like करें और comment करके हमें बताएं ठीक है और कैसी improve कर सकते हैं या और क्या लाना है तो चलिए शुरू करते हैं देखिए पहला question था a large burial ground ठीक है burial मिसे मतलब क्या होता है burial means होता है दफ़न ठीक है जहां पर दफ़न करते हैं ठीक है हिंदी में क्या कर सकते हैं इस one word को हिंदी में क्या कहेंगे कबरिस्तान ठीक तो कबरिस्तान की meaning यहां पर क्या होगी symmetry ठीक है मतलब कबरिस्तान तो इसका answer क्या हो जाएगा कबरिस्तान ठीक है यह देखी यह symmetry है यहांपे C है यहांप S Y W A इसके मितलब क्या होता है समरूपता जो एक समान दो चीजे दिखे समरूपता कहते है ठीक है और एक word है immisery इसका मतलब क्या होता है जैसे किसी को mission पे भेजा जा ठीक है to represent another person मतलब secret agent जो होते है न उनको कहते है a secret agent a secret agent यह इनको कहते है a person who is sent on a mission to represent another person ठीक है इनको secret agent कहते है तो याद करे लिजेगा यह बहुत अच्छा word है ठीक है देखे mercenary इसका मतलब क्या होता है ठीक है देखे soldier आप जानते है soldier cynic तो कुछ soldier तो होते हैं जो अपने देश के लिए लड़ते है तो यहाँ पे soldier की बात नहीं किजा रहे है कुछ soldier जो होते हैं जो पैसे लेके लड़ाई करते है अपेड soldier ठीक है तो mercenary किसे करते हैं अपेड soldier को अपेड soldier who will fight for any group any country ठीक है जो पैसों के लिए लड़ाई करते हैं उन्हें mercenary करते हैं ठीक है a paid soldier who will fight for any group or country ठीक है for any group or country तो a large burial ground का मतलब क्या होगा symmetry next देखते है one whose motive is merely to get money ठीक है one whose motive is merely to get money ठीक है तो इसके बारे में अभी मैंने बताया क्या होगा mercenary ठीक है इनका motive क्या होता है money को पाना ठीक है business like means क्या होता है कुछ लोग के देखी confusion हो जाता है कि business like होगा business like में तो होता है having or showing quality that are considered good in business मतलब आप कर सकते हैं serious, polite, practical वेक्ती को business like वेक्ती करते हैं ठीक है having or showing qualities that are considered business ठीक है like serious, polite, practical, polite and practical next देखते हैं देखे polyglot ठीक है यह कहते हैं जो लोग कई language जानते हैं ठीक है knowing और using several language several language वो कैसे कहते है polyglot ठीक है अभी मैं paper कबर कर लो उसके बाद मैं जिसे poly जहां पी लगा रहेगा उसका meaning क्या होगा अलग-अलग root word की तरह लिके आऊँगा ठीक है सरीज जिससे आपका maximum vocab कबर हो सके ठीक है ठीक है तो जिनको बहुत सारी language पता होती several language दो से जादा दो के लिए दुसरा वड़ है दो से जादा पता होती उन्हें polyglot करते ठीक है अब polyglot community made up of many cultures ठीक है fastidious अगला word क्या है fastidious fastidious मिंस क्या होता है hard to please hard to please या तुनक मिजाजी ठीक है इसको पुरानी जमाने में क्या बोलते थे scornful मतलब जो लोग बहुत जिद्धी टाइप हो इसका use देख लिजे he is fastidious about keeping the house clean next देखते है a man who is quite like a omen ठीक है मतलब कि एक आदमी जिसके अंदर कुछ omen की तरह दिखता हो या जिसके अंदर कुछ quality हो जो omen से related हो ठीक है देखे feminine और feminist में अंदर क्या है जहाँ पि ये st लग जाएगा जिस भी किसी भी word में maximum 99% word में वहाँ पे समझ लेजिए परसन की बात हो रही आदमी की बात हो रही ठीक है और यहाँ पर परसन की बात नहीं हो रही है ठीक है फैमनी मिन्स ये word जो है girls के लिए suited to girl या related to girl world है ठीक है suited to girl या related to girl world है feminist means अब एक person आ गया वो चाहे girl हो या चाहे boy हो चाहे man हो चाहे woman हो ये नारीवादी से related है इसको क्या कहते है नारीवादी जो अरतों को support करता है वो person feminist कहलाता है ठेक है effeminate इसके means क्या होता है देखे इसको अगर हम इसको बाढ़ देते है एफ फे मी नेट ठेक है effeminate मतलब किसी को बुला रहे है किसी आदमी को कैसे effeminate मतलब having or showing a quality that are considered more suited to women than to men तो इसका answer क्या होगा effeminate ठेक है यहां पर लिख देता है इसके मतलब क्या होता है having or showing having or showing a quality that are considered more suited to women women than to men ठेक है next देखते है a co-worker in an office or institution ठेक है तो जिसको मतलब इनके बारे में ज़्यादा नहीं पता होगा तुरंत कलीक मार देंगे और इसका कलीक answer सही भी होगा ठेक है मैं यह नहीं कर रहा हूँ इसका a co-worker in an office or institution का answer क्या होगा कलीक ठेक है लेकिन अब हम थोड़ा सबकी हिंदी में meaning जानते है क्या होता है companion means क्या होता है साथी align means साथी accomplish means साथी colleague means co-worker मतलब साथी अब क्या होगा सबका meaning तो साथी हो गया ठेक है लेकिन सबका अलग-अलग जगह यूज हो गता है companion के यूज का बोता है helper या friend में ठीक है helper में ठीक है या friend के साथ हो ठीक है या companion उनको भी करते हैं जैसे husband to wife husband और wife साथ साथ काम करते हैं तो एक उसे companion होते हैं ठीक है या कोई assistant है living with a disabled person ठीक है disabled person के साथ जो assistant रहता हो वो भी साथी होता है लेकिन वो companion में आएगा ठीक है husband to his wife, husband to his wife, assistant living with a disabled person, living with a disabled person, ठीक है, disabled person, ठीक है, अब लाई, अब लोग तो सांते हैं, दो देशों के बीच में जो संबन्द होता है, मित्र का या मित्र का जो संबन्द होता है, जैसे जब लडाई होती तो दो दो इसते एक साथ आ जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर इलाई का यूज करते हैं, मित्र किनके बीच में दो देश के बीच में, ठीक है, अकम्प्लिस, अकम्प्लिस मिंस भी साथी होता है, ठीक है, जब अपराद में साथ हो, ठीक है, या जुर्म में, तो यहाँ पर अकम्प्लिस का प्रयोग करते हैं, अपराद में साथी, जुर्म में साथी, ठीक है, जुर्म में साथी, ठीक है, कलीग कलीग तो हो गया अकोवर्कर इन अफ आफिस और इंस्टिशूशन ठेक है एक चीज़ देखे एक वर्ड होता है पीर ये भी कलीग से काफी मिलता जुलता वर्ड है देखे दोनों में अंतर क्या होता है जैसे एक आफिस है ठेक है अब इस आफिस में अगर आप यहाँ पे एक डिपार्टमेंट में काम कर रहे है कोई इस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है तो वो आपका कलीग कलाएगा मतलब एक आफिस के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट में कोई भी कहीं भी काम कर रहा है वो कली कलाएगा लेकिन पीर कौन कलाएगा जो आपके साथ किसी तरह connected हो मतलब या तो आपके साथ काम कर रहा हो या तो उसकी salary आपकी salary same हो ठीक है या तो उसका position जो designation है आपका designation जो है same हो तो वो आपका क्या होगा पीर होगा ठीक है next question देखते है to supply land with water by artificial means ठीक है मतलब क्या है यह यह कह रहा है कि किसी artificial चीज से जो है water को supply करना land पे क्या कलाता है ठीक है तो यह पहला word है irrigate irrigate का अगर आपको हिंदी meaning पता होगा तो आप तुरंद कर देंगे irrigate means होता है सीचना ठीक है सीचना किस से किसी भी चीज से pipe से या किसी भी चीज से तो यह artificial हो गए ठीक है तो इसका answer क्या होगा irrigate ठीक है अब देखते mitigate means क्या होता है to make something less severe or harmful ठीक है to make something less severe या harmful ठीक है एक word का use करके समझाते हैं mitigate का यूज करते हैं कैसे है emergency fund देखिए यह sentence है एक emergency funds are being provided to help mitigate the effect of the disaster मतलब क्या होगा emergency fund are being provided to help mitigate the effect of the disaster जो माल पास emergency fund था उसकी वज़े से जो effect का disaster था to make something less या severe मतलब कम हो गया mitigate means to make something less या severe या less harmful ठीक है watergate means देखिए watergate एक building का नाम था वासिंगटन में वो building थी और सन 1972 की बात है जब वहां पर कोई party पर अब clear नहीं आदा रहा मुझे ठीक है तो इसका means actually scandal से होता है usually जो इसका use करते है a scandal ठीक है जो scandal में involved होता है उनके लिए watergate का use करते है ठीक है postulate ठीक है to suggest किसी चीज़ को suggest करना something such an idea or theory ठीक है तो इसका use करते है इसका मतलब क्या होता है to suggest something such as an idea or a theory इसका use देख लेते है ठीक है use क्या होगा इसका postulates ठीक है क्या होता है इसका मतलब postulate that that all people are born with certain rights that can never be taken away from that, ठीक है, तो ये एक suggestion दे रहा है, ठीक है, कि सभी लोग जो है, certain rights से, उनके पास कुछ right होती है, पैदा होती है, जो उनसे छीना नहीं जा सकता, ठीक है, तो postulates means suggestion देना, ठीक है, तो thank you दूस्तो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो like, comment और share जर